देखिए, कमल कीचड़ में खिलता है और हर बार कीचड़ लोगों को पसंद नहीं आता है। इस समय ब्राह्मणों और क्षत्रियों का जो झगड़ा चल रहा है भाजपा के अंदर, उसका आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। अंतिम चंद साँसें बची हैं, कुछ महीने बचे हैं और इसके बाद जहाँ तक मेरा सर्वे कहता है, साइकिल आपको दौड़ती हुई दिखेगी। भारत के गृह मंत्री दावा ठोक रहे थे कि हम पता नहीं इतना पार उतना पार, और लग गई उनके गंगा पार। डेढ़ करोड़ मत से ज़्यादा भारतीय जनता पार्टी को टोटल मिला, कुल मिला के नहीं मिलेंगे, जबकि पिछली बार साढ़े तीन करोड़ के अनु, अनुमान में मिले। सच में दिल में प्रेम होता निषाद के लिए, मौर्य के लिए, कुर्मी के लिए, तो ये ठाकुर उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री साढ़े चार साल पहले ये मंत्रिमंडल बनाता, ना के आखिरी मतलब ये है कि जैसे एक कमरे में चार कोने होते हैं, जब चार कोना फाइट होती है, चार कोना लड़ाई होती है, तो भाजपा हारती है, क्योंकि यही जाति समीकरण बंट जाता है। इसीलिए ध्यान रखिए कि अगर दो दलों के बीच में या दो गठबंधनों में फाइट होगी तो भाजपा हमेशा जीतेगी उत्तर प्रदेश में, लेकिन जब चार कोना फाइट होगी तो भाजपा धाराशाही होगी और 2022 का यही होने वाला है। रही
उत्तर प्रदेश का जब भी चुनाव आना होता है तो जाति समीकरण को देखा जाता है और इधर जो है भारतीय जनता पार्टी जो है अब इस चीज़ में लगी हुई है कि सब जातियों को एकजुट मिला जुला करके लेके चले। इसलिए जो है अब ये भी देखा जा रहा है कि आने वाले जो चुनाव है उसमें जो है तमाम जितने भी दल के जो नेता हैं, चाहे जाति समीकरण देख करके हर जातियों को जो है सीट पे थोड़ा दिखाया जाएगा कि इस इस जाति के लोगों को भी जो है हम सामने लाने का मौका दे रहे हैं। तो क्या लगता है इसका जो है कुछ फ़र्क पड़ेगा भारतीय जनता पार्टी को?
बहुत बहुत अच्छा सवाल है। उत्तर प्रदेश की राजनीति हमेशा हमेशा से जातियों के ऊपर ले चली है, इसलिए दो राय नहीं है कि 2022 के चुनाव को भी जाति का समीकरण मान करके बना करके ही कोशिश की जाएगी। यहाँ समझने की बात कुछ और है, समझने की बात है, इसलिए मैं आपको आधे मिनट में समझाता हूँ। भाई, उत्तर प्रदेश में जब कभी भी किसी गठबंधन का भारतीय जनता पार्टी के साथ मुकाबला वन टू वन हुआ हो तो भारतीय जनता पार्टी जीती है, चाहे कल्याण सिंह हो, राजनाथ सिंह हो या पिछले 2017 के चुनाव हो। जब गठबंधन होता है एक तरफ जिसमें अन्य दल जो होते हैं वो एक साथ हो जाते हैं और भारतीय जनता पार्टी एक तरफ अपने छोटे दलों के साथ होती है, तो भाजपा की जीत निश्चित होती है। इसीलिए इस बार बाकी तरीकों को अपना करके जो हमेशा भाजपा को हराया गया है उत्तर प्रदेश में, वो तरीका अपनाया जा रहा है। बहन मायावती ने कह दिया है कि मैं अपने आप लड़ूँगी। इसका तात्पर्य यह होता है कि समाजवादी अपने आप लड़ेगी, कांग्रेस अपने आप लड़ेगी और बाकी छोटे मोटे दल तो आते रहते हैं। बेसिक मतलब ये है कि जैसे एक कमरे में चार कोने होते हैं, जब चार कोना फाइट होती है, चार कोना लड़ाई होती है, तो भाजपा हारती है, क्योंकि यही जाति समीकरण बंट जाता है।
बसपा का वोट बसपा को, सपा का सपा को, अन्य कांग्रेस को, और बचा थोड़ा बहुत वो भाजपा को जाता है। इसीलिए ध्यान रखिए कि अगर दो दलों के बीच में या दो गठबंधनों में फाइट होगी तो भाजपा हमेशा जीतेगी उत्तर प्रदेश में, लेकिन जब चार कोना फाइट होगी तो भाजपा धाराशाही होगी और 2022 का यही होने वाला है। रही बात कि वो अंतिम दाव खेलने की कोशिश करेंगे, कहीं निषादों को लाना है, कहीं मौर्यों को लाना है ताकि किसी को दिखाना है, ये समय जा चुका है। अगर अगर सच में दिल में प्रेम होता निषाद के लिए, मौर्य के लिए, कुर्मी के लिए, तो ये ठाकुर उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री साढ़े चार साल पहले ये मंत्रिमंडल बनाता, ना कि आखिरी मोमेंट पे हारेगा।
तो फिर क्या होने वाला है इस बार का, जो जिस तरीके से आप बता रहे हैं कि जाति समीकरण भी काम नहीं आने वाला है, क्योंकि जिस तरीके से उत्तर प्रदेश के मंत्रिमंडल में जो है बताया जा रहा है कि विस्तार किया जा रहा है, उसमें जो है कुर्मी समाज और भी तमाम जो लोग हैं, जैसे कि बातचीत कर लिया जाए, जैसे संजय निषाद जी हैं, उसके बाद जो है जतिन प्रसाद जी हैं, इन लोगों को कैबिनेट में कोई पद मिल सकता है। तो आप हालाँकि बोल रहे हैं कि इससे कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है क्योंकि समय निकल चुका है, तो समय किस तरीके से निकला है, क्योंकि चुनाव तो अभी मतलब बहुत समय है अभी, तो किस तरीके से निकल रहा है अभी, उसका कोई फ़र्क नहीं।
देखिए, जब जब आप स्कूल में पढ़ते हैं तो 12 कक्षाएँ पढ़नी पड़ती हैं कॉलेज में जाने से पहले, यानी कि किसी भी राज्य सरकार को पाँच वर्ष तक अपना काम दिखाना पड़ता है। आखिरी मिनट पे कुछ धमाका करके 2019 हो गया था, हर बार नहीं होता है। तो उसी तरीके से जब सूबे के चुनाव की आप बात करेंगे तो मैंने जैसे आपको बताया कि यह आखिरी दांव पेच खेलने की जो कोशिश है, इसका कोई अर्थ नहीं है। अगर इसमें अर्थ होता तो जैसे चार साढ़े चार साल पहले अगर सब जातियों को साथ लेके चला जाता तब ये शायद कोई मतलब रखता, लेकिन हम आरएसएस की थिंकिंग को जानते हैं, वो बाकियों को ऊपर आने देने की कोई बात सोचता भी नहीं है। इस समय ब्राह्मणों और क्षत्रियों का जो झगड़ा चल रहा है भाजपा के अंदर, उसका आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। S C, S T, O B C, जिन्होंने 2017 में एक वादे के तहत, मोदी जी के वादे के कि सबको साथ लेके चलेंगे के तहत भाजपा को वोट दिया था, वो अब अपने घर वापस जाएँगी। उनका घर मतलब कोई माया जी को, माया बहन को वोट देगा, कोई अखिलेश को देगा, कोई कांग्रेस को देगा, कोई भाजपा को देगा। यानी कि वोट जो पिछली बार एकत्रित हुआ था इस बार बट जाएगा। और इस वजह से ये अंतिम कोशिशें करना चाहें कर लें, अंतिम चंद सांसें बची हैं, कुछ महीने बचे हैं, और इसके बाद जहां तक मेरा सर्वे कहता है साइकिल आपको दौड़ती हुई दिखेगी।
लेकिन वो तो उनके हिसाब से तो कह रहे हैं कि अभी जब आज तक से बातचीत कर रहे थे तो खुद योगी आदित्यनाथ जी ने ये कहा था कि सपने देखना कोई बुरी बात नहीं है, जिस तरीके से अखिलेश यादव 400 सीट लाने की बातचीत कर रहे हैं, सपने देखना कोई बुरी बात नहीं है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी जो 300 साढ़े तीन सौ प्लस लेकर के आ रही है और ये दावा है और करके दिखाएंगे, तो इसको आप कैसे झुटला सकते
नहीं देखिए, वो दावा और सपना तो हमने बंगाल में भी सुना था। कौन दे रहे थे?
भारत के गृह मंत्री दावा ठोक रहे थे कि हम पता नहीं इतना पार उतना पार, और लग गई उनके गंगा पार। तो ये जो गंगा पार लग जाते हैं बार बार, इसका कारण यही है कि दावा तो सभी कुछ ठोक, सभी लोग बोलेंगे। रही बात अखिलेश यादव के दावे की, तो मैं उनके दावे की बात नहीं कर रहा हूं। मैं ये बता रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी का जो एकत्रित वोट 2017 का बट रहा है वो किधर जा रहा है। माया का माया के पास, अखिलेश का अखिलेश के पास। क्योंकि अगर उस वोटर के लिए, उस मतदाता के लिए, उस गरीब के लिए अगर कुछ किया होता तो फिर ये भारतीय जनता पार्टी को कोई परेशानी ना होती। लेकिन मतदाता बट के वापस घर जा रहा है, जो इन्हीं की भाषा में घर वापसी होती है। तो स्वाभाविक सी बात है कि आपको 2012 और 2017 का जो परसेंटेज है, वो प्रतिशत जो है, वो आपको देखना पड़ेगा। और मान के चलिए कि 2022 में डेढ़ करोड़ मत से ज़्यादा भारतीय जनता पार्टी को टोटल मिला, कुल मिला के नहीं मिलेंगे, जबकि पिछली बार साढ़े तीन करोड़ के अनु, अनुमान में मिले थे। तो ये जो बट रहा है, ये भाजपा के से निकल के बसपा और सपा में और कांग्रेस में वापस जा रहा है और इस बदौलत भाजपा हार रही है।
तो कमल खिलेगा नहीं आपके हिसाब से?
देखिए, कमल कीचड़ में खिलता है और हर बार कीचड़ लोगों को पसंद नहीं आता है। कमल बहुत अच्छा एक फ्लावर है, उसका बहुत नाम है, लेकिन जब वो कीचड़ में डूब करके अपने आप को वापस खिलाने की कोशिश करता है तो पुनर्जन्म लेना पड़ता है। योगी आदित्यनाथ ने, और मैं योगी आदित्यनाथ के लिए कह रहा हूं, उन्होंने जिस तरीके से उत्तर प्रदेश बर्बाद किया है, इसके लिए किसी को कहीं इधर-उधर न्यूज़ देखने की जरूरत नहीं है। नज़र घुमा करके अपने गांव, देहात, कस्बे, शहर में देख लो, अगर उत्तर प्रदेश डूबा हुआ ना मिले तो कमल को वोट दे देना, और यदि डूबा हुआ मिले तो आपको पता है क्या करना है। सीधी बात।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दर्शकों को समझाने के लिए, बातचीत करने के लिए, हमें अपना कीमती समय देने के लिए। तो ये हमारे साथ मौजूद रहे निशांत वर्मा जी, जो कि राजनीति विश्लेषज्ञ हैं, बखूबी समझते हैं राजनीति पहलुओं को कि किस तरीके से आने वाले समय में कौन सी पार्टी क्या दाव खेल सकती है और उस दाव का जो है चुनाव में कितना बड़ा फ़र्क पड़ेगा, क्या वाकई में जो है भगवा लहराएगा या वाकई में जो है क्या साइकिल दौड़ने वाली है, ये आने वाले समय पर हम छोड़ देते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही, जुड़ रहे हमारे साथ, देखते रहिएगा Ds4 News. धन्यवाद।